क्योंकि राम बड़े लंबे समय से जिस परकार से एक इस नाम के उपर राजनिती होती रही लंबे समय से देश के अंदर और कहीं न कहीं जो भगवान शिरी राम जो एक आस्था का केंदर पूरे देश, देश के साथ पूरी दुनिया में जो भगवान शिरी राम के अनुयाई है भगवान शिरी राम को मानने वाले हैं उनके मन में भी कहीं न कहीं इस बात को लेकर के एक संका थी कि भगवान शिरी राम की जनभूमी आयोध्या है और उस को अभी तक मंदिर वो नहीं मिला अभी तक भी टेंट में विराजमान है और उसको लेकर के जिस परकार का एक वातावरन देश में कोई छोटा समय नहीं है लंबी पीडियें इसके अंदर गई पांसो वर्ष का इतिहास और उसी तिहास को जो अमली जामा पाहनाया है तो देश के इससवी परदान मंतरी आदर्णिय अंदर मोधी जी ने उन्होंने कहा भी है एक सब्द कहा उन्होंने उन्होंने एक बात लोकसभा के अंदर कही थी कि मुझे इस देश की चिंता है वोट की चिंता नहीं है कहीं न कहीं लंबे समय तक अगर देश के ओपर सासन संतर जो जिन लोगों का रहा उन्होंने देश के अंदर वोट की चिंता की है देश की चिंता नहीं की है और उसका प्रणाम ये निकला कि लंबे समय तक भगवान शिरी राम और अब भव्य दिव्य मंदिर जो अयोध्या के अंदर बना है वो देश के 140 क्रोड लोगों की आस्थाओं का केंदर बिंदू है और जब भगवान शिरी राम की प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी पूरी दुनिया में भगवान शिरी राम को मानने वाले लोग जो आस्था रखने वाले लोग पूरी दुनिया में एक राम में वातावर्ण देखने को मिला हर गली महले हर घर के अंदर एक राम का वातावरन था लोगों में एक सरद्धा खुशी का महल था कि पांसो वर्षों के बाद भगवान शिरी राम दिव्य मंदिर में आज वी राजमान हुए हैं प्रान परतिष्ठा हुई है यह देश के लिए एक परमसो भाग्या की बाद थी कि इतने लंबे समय के बाद वो अवसर परदान हुआ है कई लोग इसके उपर लंबे समय से राजनीती करते रहे हैं परंतु भारतिय जनता पार्टी के लिए यह राजनीती का केंदर नहीं है इस रद्धा का केंदर है और इस बात को लेकर के यात्रा भी निकाली और हमारे एजन्डे के अंदर भी था और हमने कहा भी था कि राम लेला हम आएंगे वंदिर महीं बनाएंगे प्रंटुज इस परकार की राजनीती होती रही है उसको आगे बढ़ाने की बजाए उसको उपर राजनीती सुरू की गई कही न कहीं जो हमारी सांस्कृतिक विरासत थी उस विरासत के उपर लंबे समय तक चोट की गई और जो वो चोट की गई, कहीं न कहीं हमें देखने को मिला कि जो हमारी संस्क्रितिक द्रोवर थी, हमारे आस्था के केंदर थे, कहीं न कहीं वो लुप तोते दखाई दिये परंतो इन दस वर्सों के अंदर मैंने अपनी आँखों से ये देखा है चाहे किदार बाबा के जिर्णोदार की बात हो चाहे भगवान कांशी विश्वनात के जिर्णोदार की बात हो चाहे महाकाल के उजैन के मंदिर को कॉरिडोर के रूप में तबदील करने की बात हो चाहे गुरुनानक देव जी के जहां परकास परवुआ था और वो सथान पाकिस्तान के अंदर है हमें ध्यान में है कि जब लोगों की एक बड़ी आस्था जहां गुरुनानक देव जी का परकास परवुआ लोग बौर्डर से खड़े हो करके देखते थे कि वो सामने गाव है प्रंतु वहां नहीं जा सकते थे प्रंतु गुरुनानक देव जी के परकास जिस गाव के अंदर हुआ वहां पर भी कौल डोर बनाने का काम आदनिया नरेंदर मोदी जी ने किया है नरेंदर मोदी की सरकार ने किया है और मुझे खुसी है इस बात की चाहे सोमनाथ के मंदीर के जिर्णोदार की बात है और चाहे भव्य और दिव्य भगवान शिरी राम के मंदीर के निर्मान की बात है तो आदनिया परदान मंत्री जीने इन दस वर्षों के अंदर जिस परकार से हमारी संस्कृती जो विलूपत हो रही थी उसको संभालने का काम सहेजने का काम उसके अंदर लोगों की स्रद्धा जो लगातार आप देख रहे हैं कि हमारे जो धार्मिक स्थान थे अगर हम कांसी विस्वनात की बात करें तो उसको भी मा गंगा के सामने भागवान शिव वो देख रहे हैं उस रास्ते को भी चोड़ा करने का काम नरेंदर मोदी की सरकार ने किया है मुझे खुशी है इस बात की कि मैं कुरक्षेत्र के अंदर जाब अगवान श्रीकिष्ण ने गीता का संदेश दिया आजनीय प्रदान मंत्री जी ने इसी कड़ी के अंदर उसको सहेशते हुए उसका निर्मान करते हुए मैंने देखा है कि मेरे यहां पर भी जो महाभारत कालीन गाव बन रहा है अनुभाव के अंदर का जिसका उद्गाटन किया उसके दो जो दो ब्लोक हैं वो चालू कर दिये गए धाई सो क्रोड रुपे की लागत से इस महाभारत कालीन गाव जहां भगवान श्री किशन का गीता का संदेश जिस ठल के उपर दिया है उसका विजरनोदार करने का काम यह नरेंदर मोदी की सरकार ने इन दस वरसों के अंदर किय जया है